नमस्का दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं शादी की शादी में जो रुकावटे हो रही है या फिर शादी नहीं हो पा रही है तो उसमें ऐसे कौन से उपाई है जिने करना ठीक होगा दोस्तों सबसे पहला उपाई ये है कि जिनसे आपकी शादी की बात चल रही है तो इन बातों को गोपनिय ही रखना होगा अगर किसी को भी आप इस बारे में बताते हैं तो आपके लिए ही परिशानिया खड़ी हो जाती है इसके अलावा आपको शनिवार के दिन लोटे में जल, दूत और हल्दी डाल कर पीपल की पेड़ पर चड़ाना है दोस्तों यह जल आपको स्वच मूँ यानि की बिना कुछ खाए पिए चड़ाना है जल चड़ाते वक्त आपको गायती मंत्र का जाप करना है दूसरी बात आप अपने जेब में हमेशा पीला रुमाल रखें और हमेशा अपने दातों को साफ रखें क्योंकि ब्रस्पती और शुक्र का संबंद स्वच्चता से है दोस्तों यदि आप तीन शनिवार तक लगातार ऐसा करते हैं तो आपको फाइदा जरूर होगा इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ शर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें धन्यमा दोस्तों